Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है और साथ ही आपके कोई भी टेस्ट हो, एग्जाम हो, हर एक चीज़ की प्रिपरेशन भी आपको 100% फ्री टाइम टू टाइम कराता रहता है। कोई भी एग्जाम हो, हर एक चीज़ की प्रिपरेशन लेकर हम आपके सामने मौजूद हो जाते हैं। जैसे आज का जो वीडियो है वो भी आपके बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए है, तो ध्यान दीजिए, आज हम करा रहे हैं CBSE previous year questions. Class है हमारी 12th Hindi इलेक्टिव की बुक है antra भाग दो। इसके गद्य खंड का अध्याय संख्या है नौ, पाठ का नाम है dusra devdas. तो इस dusra devdas चैप्टर से पिछले 10 सालों में यानी कि 2022 से लेकर 2013 तक के जितने भी बोर्ड एग्जामिनेशन हुए हैं उसमें से आपसे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनको आज हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं CBSE previous year question solutions. तो सबसे पहले हमारे सामने जो आ रहा है वो है गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या। यहाँ पर हमारे सामने इसी चैप्टर से कुछ गद्यांश हैं जो अलग अलग सालों में हैं और उसकी हमें संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करनी। भाई दिया तो क्वेश्चन रहता है कि सप्रसंग व्याख्या, लेकिन संदर्भ जरूर लिखना होता है क्योंकि बिना संदर्भ के बाकी नीचे की जो जितनी भी आप प्रसंग और व्याख्या करते हैं वो मायने नहीं रख पाता है। इसलिए सबसे पहले संदर्भ लिखेंगे, फिर प्रसंग लिखेंगे और फिर उसके बाद उसकी व्याख्या करेंगे। तो यहाँ पर अभी जो मेरे पास सामने पहला जो गद्यांश रखा गया है ये हमसे पूछा गया है सन 2015 में, ठीक है। तो सबसे पहले गद्यांश पढ़ते हैं, क्या है। भीड़ लड़के ने दिल्ली भीड़ लड़के ने दिल्ली में भी देखी थी, बल्कि रोज देखता था। दफ्तर जाती भीड़, खरीद फरोख्त करती भीड़, तमाशा देखती भीड़, सड़क क्रॉस करती भीड़, लेकिन इस भीड़ का अंदाजा अंदाज निराला था। इस भीड़ में एक सूत्रता थी, ना यहाँ जाति का महत्व ना भाषा का महत्व, उद्देश्य का था और वह सबका समान था, जीवन के प्रति कल्याण की भावना। इस भीड़ में दौड़ नहीं थी, अतिक्रमण अतिक्रमण नहीं था और ना ही अनोखी बात यह थी कि कोई भी शरणार्थी, किसी भी सैलानी आनंद में डुबकी नहीं लगा रहा था। तो अब यहाँ पर जब हमारा जो नायक है संभव, ये हरिद्वार पहुंचता है तो वहाँ पे भी उसको भीड़ दिखती है। भाई दिल्ली में भी वो रहा तो उसे वहाँ पे भी भीड़ दिखती थी। आ यहाँ हरिद्वार की भीड़ और दिल्ली के भीड़ में बहुत ज़्यादा फ़र्क था, क्योंकि दिल्ली में हर कोई अपनी जगह पे पहुँचने की जल्दी में है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई कुछ काम कर रहा है। लेकिन यहाँ जो हरिद्वार का की भीड़ थी वो उन सब का उद्देश्य एक ही था, वो सभी धर्म में डूबे हुए थे, सब अध्यात्म में डूबे थे और सभी जो हैं दर्शन के लिए पर के लिए थी, मतलब किसी को कोई जल्दी नहीं थी। तो यहाँ पर उस भीड़ का ही डिफरेंस बताया गया है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इसका संदर्भ क्या है। प्रस्तुत गद्यांश पाठ्यपुस्तक antra भाग दो में संकलित पाठ dusra devdas से अवतरित है। ये कहानी सुप्रसिद्ध लेखिका ममता कालिया द्वारा रचित है। अब आ जाते हैं प्रसंग। बैसाखी के दिन हर की पौड़ी पर एकत्र हुई श्रद्धालुओं की भीड़ व उनमें व्याप्त धर्म के प्रति आस्था का वर्णन इस गद्यांश में किया गया है कि भाई बैसाखी के दिन था तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी और उसमें किस तरीके से सभी के अंदर धर्म की आस्था विद्यमान थी, ये चीज़ दिखाया गया। अब इस गद्यांश की हम व्याख्या करेंगे। क्या है, बैसाखी के दिन हर की पौड़ी पर एकत्रित हुई श्रद्धालुओं की भीड़ को देखकर अचंभित संभव कहता है, ऐसा नहीं कि उसने ऐसी भीड़ पहले कभी न देखी हो, बल्कि वह रोजाना ही दिल्ली में ऐसी ही भीड़ देखता है जो दफ्तर जाती है, वस्तुओं को खरीदती बेचती है, किसी घटना पर तमाशबीन बनकर उसे देखती रहती है या फिर सड़क पार करती है। ऐसी अनेक भीड़ उसने देखी है। लेकिन हर की पौड़ी की भीड़ उन सब भीड़ों से अलग थी। दिल्ली में देखी गई भीड़ में बिखराव था, लेकिन इस भीड़ में एक सूत्रता की भावना थी। इसमें न जाति न भाषा, किसी आधार पर कोई भेदभाव न था, बल्कि सभी का एक उद्देश्य था, एक लक्ष्य था, मनुष्य का कल्याण व उसकी भलाई। लेखिका संभव के माध्यम से कहती है कि इस भीड़ में किसी को पछाड़ कर आगे बढ़ने की प्रवृत्ति न थी। मतलब ये नहीं था कि हम जल्दी से भाई इनसे भी आगे निकलकर जल्दी काम, सब अपनी रफ्तार से आराम से चल रहे थे। उससे भी महत्वपूर्ण बात इस भीड़ की यह थी कि गंगा के पवित्र जल में जब श्रद्धालु स्नान करते हैं तो वह केवल सैलानियों के समान पानी में उतरना व उभरना नहीं होता था, बल्कि वह स्नान से अधिक स्वयं से आत्मसात होने की प्रक्रिया थी, जिसमें श्रद्धालु जितना अधिक ध्यान लगाते उतना ही अधिक स्वयं को अहम मुक्त और कुठा कुठा कुंठा रहित अनुभव करते। तो मतलब ये आस्था ऐसी थी कि हम अपने आप से मिल पा रहे थे, हमारे अंदर अहंकार नहीं था। इस तरह की भीड़ वहां पर थी। अब हम आ जाते हैं दूसरे गद्यांश पे। ये हमसे पूछा गया है सन 2014 में। तो देखिए क्या है, लड़की ने आज गुलाबी परिधान नहीं पहना था, पर सफेद साड़ी में लाज से गुलाबी होते हुए ये उसने मनसा देवी पर एक और चुनरी चढ़ाने का संकल्प लेते हुए सोचा। मनोकामना की गांठ भी अद्भुत अनूठी है, इधर बांधो उधर लग जाती है। तो जब क्या हुआ, पारो अंदर गांठ बांधकर आती है कि उसकी भी मुलाकात संभव से हो जाए, तो वो अंदर जाके जैसे ही बाहर आती है गांठ बांधकर, उसकी संभव से मुलाकात हो जाती है। तो वही कहे, उसने यही चीज तभी बोली है कि मनोकामना की गांठ भी अद्भुत और अनूठी है कि इधर बांधो और उधर लग जाती है।
अब देखिए संदर्भ लिखेंगे पहले इसका। प्रस्तुत गद्यांश पाठ्यपुस्तक antra भाग दो में संकलित पाठ dusra devdas से अवतरित है। यह कहानी सुप्रसिद्ध लेखिका ममता कालिया द्वारा रचित है। तो संदर्भ वही सभी रहेगा, एक चैप्टर का बस सेम वही रहेगा। कोई भी संदर्भ आप लिखिए, पुस्तक लिखनी है, पाठ लिखना है, रचयिता लिखना है, और अगर वो किसी और ग्रंथ से संकलित की गई है तो वो भी आप, आपको पता है तो उसे भी आप मेंशन कर दो। काव्य की जो भी पंक्तियां, जो भी पाठ हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं वो किसी न किसी संग्रह से लिए जाते हैं, तो वो आपके बुक में मेंशन रहते हैं। अगर आपको वो पता है तो वो भी आप संदर्भ में लिख सकते हैं। फिर आते हैं प्रसंग पे। प्रस्तुत गद्यांश में लेखिका ने संभव की मनोकामना पूरी होने का तथा लड़की द्वारा मनसा देवी पर एक और मनोकामना बांधने का वर्णन किया है। अब आ जाते हैं व्याख्या पे। संभव को मनसा देवी की यात्रा के समय वह लड़की दोबारा मिली जिसे वह अचानक प्रेम करने लगा था। उस लड़की ने आज गुलाबी रंग की जगह सफेद रंग की साड़ी पहनी हुई थी, किंतु लज्जा यानी कि शर्म के कारण उसके चेहरे का रंग खिलकर गुलाबी हो गया था। संभव से मिलने के बाद लड़की ने मनसा देवी पर एक और चुनरी चढ़ाने का संकल्प लिया। वह सोच रही थी मनोकामना के लिए चुनरी की गांठ बांधना भी अद्भुत है। इधर मनोकामना के लिए गांठ बांधो और उधर लग जाती है। कहने का अभिप्राय यह है कि मनोकामना जल्दी पूरी हो जाती है। वह कुछ समय पहले ही मनोकामना पूरी होने के लिए मनसा देवी पर चुनरी की गांठ बांध कर आई थी और संभव से मिलकर इतनी जल्दी उसकी इच्छा पूरी हो गई थी। मतलब उसे चुनरी चढ़ाई और उसमें गांठ बांध दी थी कि मेरी संभव से मुलाकात हो जाए, जिससे हम घाट पे मिले थे। और वो चुनरी चढ़ाकर जैसे ही बाहर आती है उसकी संभव से मुलाकात हो जाती है। तो उसने वही सोचा कि इतनी जल्दी जो है कैसे पॉसिबल है कि कोई मन्नत मानी जाए और वो पूरी हो जाए। तो यहाँ पर ये चीज़ दर्शाने की कोशिश की गई है, जब आप अपने पूरे शुद्ध मन से किसी मनोकामना को रखते हो तो वो अवश्य ही पूरी होती है और बहुत जल्दी पूरी होती है। अब आते हैं तीसरा गद्यांश, क्या है देखिए, ये हमसे पूछा गया है सन 2019 में। इस भीड़ में दौड़ नहीं थी, अतिक्रमण नहीं था, और भी अनोखी बात यह थी कि कोई ये शरणार्थी किसी सैलानी आनंद में डुबकी नहीं लगा रहा था, बल्कि स्नान से ज्यादा समय ध्यान में लगा रहा था। दूर जलधारा के बीच एक आदमी सूर्य की ओर हाथ जोड़े खड़ा था। उसके चेहरे पर इतना विभोर विनीत भाव था मानो उसने अपना सारा अहम त्याग दिया। उसके अंदर स्व से जनित कोई कुंठा शेष नहीं है। वह शुद्ध रूप से चेतन स्वरूप आत्मा राम और निर्ला, क्या निर्मल आनंद है। तो यहाँ पर बताया गया है कि सभी जो हैं जो गंगा जल में डुबकी लगा रहे थे उससे पहले उनका ज़्यादातर जो समय था वो ध्यान में जा रहा था, और स्नान करने के बाद वो अपने आप को बहुत ही शुद्ध और पवित्र निर्मल महसूस कर रहे थे।
तो सबसे पहले इसका संदर्भ, संदर्भ वही से ही सेम रहेगा। प्रस्तुत गद्यांश पाठ पुस्तक antra भाग दो में संकलित पाठ dusra devdas से अवतरित है। यह कहानी सुप्रसिद्ध लेखिका ममता कालिया द्वारा रचित है। अब आ जाते हैं इसके प्रसंग पे। प्रसंग प्रस्तुत गद्यांश में हर की पौड़ी पर शरणार्थियों की भीड़, उनके मर्यादित व्यवहार तथा लोगों की आस्था का वर्णन किया गया है। व्याख्या आएंगे। लेखिका कहती है कि गंगा में स्नान की भीड़ में किसी प्रकार की प्रतिस्पर्धा नहीं होती है और ना ही लोग एक दूसरे से आगे निकलने की चेष्टा करते हैं, अपितु शरणार्थी श्रद्धा के साथ स्नान की प्रक्रिया को पूरा करते हैं। वह स्नान से अधिक ध्यान की एकाग्रता को महत्व देते हैं। ये नहीं कि जल्दी जल्दी स्नान करो और भागो, भाई वहां बैठकर ध्यान लगाना है, ईश्वर को याद करना है और फिर जल में उतर के अपने आप को पवित्र करना है। तो हमें आंतरिक तौर पर भी शुद्ध करना है अपने आप को और बाहरी तौर पर भी शुद्ध करना है। हरिद्वार में गंगा स्नान भी शांति तथा श्रद्धा एवं आध्यात्मिक भावना से किया जाता है। जलधारा के बीच स्नान के बाद सूर्य की ओर उन्मुख व्यक्ति का चेहरा आध्यात्मिक शांति से विभोर, ईश्वर के प्रति विनीत तथा हाथ जोड़े सारे अहम का त्याग करता हुआ प्रतीत होता है। तो हम जब किसी के सामने हाथ जोड़ते हैं तो हमारा अहंकार कहीं ना कहीं पूरी तरीके से खत्म हो चुका होता है। तो यहाँ पर जब हम श्रद्धा भाव से आए हैं तो हमारे अंदर का अहंकार एक तरीके से पूरा समाप्त हो चुका है। यहाँ स्नान करने वाले व्यक्ति के अंदर स्व से जनित प्रवृत्ति शेष नहीं रह जाती। वह चेतना में शुद्ध एवं आत्मा तथा हृदय में निर्मल हो जाता है। मन का कलुष त्याग कर श्रद्धालु आस्था और श्रद्धा से अभिभूत हो जाते हैं। तो किस तरीके से वहां पर सभी आस्था से परिपूर्ण है, ये चीज बताई गई है। अब हम आ जाते हैं अपने पाठ आधारित लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर पे, यानी कि संपूर्ण पाठ आधारित अब हमसे प्रश्न पूछे जाएंगे और ये लघुत्तरीय प्रश्न रहेंगे। ठीक है, तो अलग-अलग साल में पूछे गए हैं, देखते हैं। सबसे पहला हमारे सामने जो प्रश्न आ रहा है वो है, व्यापार यहाँ भी था, dusra devdas पाठ के आधार पर इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2017 में। तो भाई हम किसी भी अगर धार्मिक स्थल पर जाते हैं तो आप देखिए कि वहां पर प्रसाद की टोकरी ले लीजिए, फूल ले लीजिए, अगरबत्ती ले लीजिए, तो इस तरह का व्यापार चलता ही रहता है और वो जो मांगते हैं हम उन्हें दे देते हैं, हम उनसे किसी तरह का मोल भाव भी नहीं करते। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है व्यापार यहाँ भी था। तो देखिए क्या है, भक्तियों भक्तों द्वारा मनोतियों के दीपक यानी दिए गंगा की धारा में प्रवाहित किए जाते हैं। इन दियों में फूलों तथा पैसों को रखकर बहाया जाता है। स्थानीय तैराक, जिसे लेखिका ने गंगा पुत्र कहा है, जो जो है जो दिए तैराए जाते हैं तो वो पानी में डूब के अंदर चले जाते हैं। अब क्या होता है, जो वहां के स्थानीय लोग होते हैं वो उस गंगा नदी में प्रवेश करते हैं और नीचे जो पानी जो सिक्के जाते हैं उनको बीन बीन के लेके आते हैं। तो यही गंगा पुत्र उन्होंने बताया था।
दोनों में से पैसे निकालकर अपनी जीविका चलाते हैं। दोनों से पैसे निकालते समय कभी-कभी उन गंगा पुत्रों के लंगोट में आग भी लग जाती है, किंतु वह निर्भीक होकर उसी कार्य में लगे रहते हैं, क्योंकि इन्हीं पैसों से उनका परिवार पलता है। लेखिका ने गंगा पुत्र के लिए गंगा मैया को ही जीविका तथा जीवन का सहारा माना है। वे दोनों में डाली गई रो रेजगारी इकट्ठा करते हैं और उन, उनकी पत्नियां कुशाघाट पर खुले पैसों में बंधे रुपए रुपए बनाती हैं। यही उनकी आजीविका का माध्यम है। यही कारण है कि लेखक अक कहता है कि व्यापार यहाँ पर भी है। तो मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जो हमने मनौतियों के दीपक लिए, उन दीपकों को जब हम पानी में तैराते हैं तो क्या होता है, वो डूब जाते हैं। डूबने के बाद उनके पैसे जो निकाल कर लेके आते हैं उन्हीं से उनकी जीविका चल रही है। तो व्यापार यहाँ मनौतियों के जरिए भी चल रहा था। हमने तो मनौतियों के पैसे हमने डाल दिए, लेकिन उनसे किसी का घर चल रहा था। तो यहाँ पर मनौतियों के जरिए व्यापार हो रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dusra devdas पाठ में बैसाखी के दिन संभव ने क्या निश्चय किया और क्यों? ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2021 और 22 में। सन 2022 में हमारा जो है वो सेकंड टर्म था, जो सब्जेक्टिव था, उसमें ये प्रश्न हमारे सामने आया था। तो देखिए क्या है, बैसाखी के दिन संभव ने निश्चित किया कि वह इस समय तक घाट तो चला जाएगा, परंतु वहां स्नान नहीं करेगा, केवल हाथ मुंह धोकर प्रार्थना कर लेगा और कुछ देर वह हर की पौड़ी पर बैठकर गंगा के जल को देखेगा तथा लौटते समय मथुरा जी की पुरानी दुकान से गर्म जलेबी खरीदेगा और वापस आ जाएगा। ये सब उस परिचित लड़की को खोजने के लिए कर रहा था जो पुजारी के पास मिली थी और जिससे वह प्रेम करने लगा था। तो अब जो है संभव की जब वो पारो से मिल चुका था तो उसके मन में कहीं पर भी जाने पर सिर्फ उसकी निगाहें जो है वो पारो को ही खोजती थी। तो उसने निश्चय किया था कि वो स्नान करने नहीं जाएगा, बस वो थोड़ा सा जल छीट कर और इधर उधर घूमकर वो पारो को ढूंढकर वापस आ जाएगा। तो यही उसका निश्चय था। प्रश्न संख्या तीन है, dusra devdas पाठ के आधार पर गंगापुत्रों की जीविका और जीवन के बारे में टिप्पणी कीजिए। अब उनकी जीविका क्या थी? वो जो दोनों से पैसे थे उनसे ही इकट्ठा करते थे, उसी से उनकी जीविका चलती थी। और अब उनके जीवन दिनचर्या के बारे में भी बताना है। तो देखिए क्या है यहाँ पर, ये प्रश्न हमसे 21 और 22 में पूछा गया है। dusra devdas पाठ के अनुसार लेखिका ने गंगापुत्र स्थानीय तैराकों को कहा है, जो भक्तों द्वारा गंगा में प्रवाहित किए गए मनौतियों के दीपक में से फूल तथा पैसों को निकालकर अपनी जीविका चलाते हैं। दोनों में से पैसे निकालते समय कभी-कभी उन गंगा पुत्रों की लंगोट में आग भी लग जाती है, क्योंकि उसमें दीपक दिए जल रहे होते हैं। तो किंतु वह निर्भीक होकर उसी कार्य में लगे रहते हैं, क्योंकि इन्हीं पैसों से उनका परिवार पलता है।
लेखिका ने गंगा पुत्रों के लिए गंगा मैया को ही जीविका तथा जीवन का सहारा माना है। वे दोनों में डाली गई रेजगारी एकत्रित करते हैं तथा उनकी पत्नियां कुशाघाट पर खुले पैसों को बंधे बंधे रुपए बनाती हैं। यही उनकी आजीविका का माध्यम है। इस प्रकार गंगा पुत्रों का जीवन कष्टपूर्ण और जोखिम से भरा है। तो देखिए, जहां उन दियों से उनके लंगोटों में आग लगती है, लोग उनका उपहास करते हैं, लेकिन तब भी वो ध्यान नहीं देते, तो वहीं इतनी तेज धारा में भी वो अपने जान को जोखिम में डालकर उतरते हैं और उनमें से पैसे प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर उनका जीवन जहाँ खतरों से भरा था, तो कष्ट भी था, इतने पानी में जाना, वहाँ से एक एक दो दो रुपए के सिक्के निकालना, उन्हें चेंज, उन्हें जो है नोट में तब्दील करना, बहुत मतलब कष्टपूर्ण उनका जीवन रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप यहाँ पर देख रहे हैं कि दो प्रश्न हमसे पूछे गए हैं, दोनों अलग-अलग सालों में पूछे गए हैं और लगभग एक जैसे हैं, घुमा फिराकर एक ही चीज़ पूछी जा रही है। तो पहला प्रश्न है, मनोकामना की गांठ अनोखी है कैसे, दूसरी दे, दूसरी देवदास के आधार पर स्पष्ट कीजिए। फिर नए ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2019 में। फिर आते हैं, मनोकामना की गांठ भी अद्भुत अनूठी है, इधर बांधो उधर लग जाती है, इस कथन के आधार पर पारो की मनोदशा का वर्णन कीजिए। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है 2015 और 14 में। तो देखिए, वो जो मनोकामना की गांठ है उसी के बारे में पूछा जा रहा है। देखिए क्या लिखा है, युवती पारो भी संभव के प्रति आसक्त हो चुकी थी। वह भी अपनी बेचैन आंखों से संभव को देखना चाहती थी। उसे इस बात की उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि इस भीड़ के बीच संभव उसे पहचान सकेगा। मनसा देवी के दर्शन को जाते समय पारो के मन में देवी दर्शन के साथ ही संभव के दर्शन की आकांक्षा व्याप्त थी कि वो, वो चाहती थी कि हम मनसा देवी के दर्शन तो करें, लेकिन साथ में हमारे अगर संभव से भी मुलाकात हो जाए तो फिर क्या बात है। लौटते समय संभव ने उसके भतीजे को टोका तो वह आतुर भाव के कारण ही भतीजे मन्नू को शीघ्र घर चलने को कह रही थी। मन्नू जब संभव को खींचता हुआ पारो के निकट ले आया तो वह पारो वो यानी कि प्रश्नवाचक नजरों से संभव को देख रही थी। युवती ने गुलाबी परिधान नहीं पहना था, लेकिन संभव से मिलने पर शर्म व खुशी से उसका चेहरा गुलाबी हो गया था और उसकी मांगी हुई इच्छाएं भी पूरी हो चुकी थी, क्योंकि वो अंदर चुनरी चढ़ा कर आई थी, गांठ बांध कर आई थी और तुरंत बाहर आते ही जैसे ही मंदिर से बाहर आई उसकी वो मनोकामना पूर्ण हो गई। तब उसने मन ही मन मन ही मन सोचा, मनोकामना की गांठ भी अद्भुत अनूठी ही होती है, इधर बांधो उधर लग जाती है। उसने मनसा देवी मंदिर के बाहर लाल पीले धागे की गांठ लगाई थी। संभव को देखा तो उसे लगा गांठ लगाते ही उसकी मनोकामना पूरी हो गई। तो मतलब वो उसने जिस जो मनोकामना की थी वो उसने गांठ जैसे ही लगाई, बाहर आई और तुरंत ही उसकी मनोकामना पूर्ण हो गई। तो इस चीज़ को लेकर वो बहुत ही, ही खुश होती है।
अब आते हैं प्रश्न संख्या पांच पे। ये हमसे पूछा गया है सन 2015 में। प्रश्न है, उसके चेहरे पर इतना विभोर विनीत भाव था मानो उसने अपना सारा अहम त्याग दिया। उसके अंदर स्व से जनित कोई कुंठा शेष नहीं है। वह शुद्ध रूप से चेतन स्वरूप आत्मा राम और निर्मल आनंद है। इस वाक्य का आश्रय स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि जब स्नान करके बाहर आते हैं तो हमारे अंदर का जो अहंकार है यानी कि स्व जो है वो नष्ट हो चुका होता है और हम पूरी तरीके से शुद्धिकरण कर चुके होते हैं अपनी अंतरात्मा का। तो क्या होता है देखिए, संभव ने देखा हर की पौड़ी की भीड़ से दूर कोई व्यक्ति सूर्य को की ओर प्रणाम की मुद्रा में खड़ा था। प्रणाम मतलब सूर्य को जो प्रणाम करते हैं ना उसकी मुद्रा में वो खड़ा था। ऐसा लगता था मानो उसने अहंकार भाव त्याग दिया हो, उसमें निहित दुर्भावनाएं कुंठाएं सब गंगा के जल में बह गई हों। तो गंगा के जल में स्नान करके वो व्यक्ति कैसा लग रहा था, एकदम शुद्ध, उसके अंदर कोई बुरी भावना नहीं, कोई बुरी चीज नहीं, उसने सभी कुछ त्याग दिया हो ऐसा मालूम पड़ रहा था। अब वह बिल्कुल शुद्ध रूप से चेतन स्वरूप आत्माराम और निर्मल आनंद से परिपूर्ण था। वह ईश्वर भक्ति से लीन था, यानी कि उसकी आत्मा एकदम निर्मल हो चुकी थी। वो अंदर से जो है सुख प्राप्त कर रहा था, वो बहुत ही ज्यादा खुश था। ये चीज बताया गया है इस इस वक्तव्य में। प्रश्न संख्या छह है। संभ ये, ये हमारे पर देख रहे हैं, यहाँ पर दो प्रश्न हैं, दोनों अलग अलग सालों में हैं और लगभग एक ही चीज पूछी गई है। क्या है, संभव को dusra devdas क्यों कहा गया है, इसके औचित्य पर टिप्पणी कीजिए। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2015 में। दूसरा प्रश्न है, dusra devdas कहानी के शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए 2013 में। अब यहाँ पर क्या था, यहाँ जो देवदास आपने कहानी नहीं पढ़ी होगी तो मूवी तो देखी ही होगी, दो बार बन चुकी है। तो वहां पर क्या था कि देवदास जो है वो पारो के प्रेम में आसक्त था हर समय। तो यहाँ पर भी संभव का नाम तो चलिए देवदूत देवदास नहीं था, लेकिन वहाँ नायिका का नाम जो है वो पारो था। वहाँ पे भी नायिका का नाम पारो था, यहाँ की भी नायिका का नाम पारो था। वो किस तरीके से प्रेम में विचलित रहता है और हर समय पारो को ढूंढता रहता है, वही जो है बेचैनी इसमें भी दिखाई गई है, है ना। तो इसीलिए इस कहानी को यहाँ पर dusra devdas नाम दिया गया है। तो देखिए क्या है, बांग्ला के प्रसिद्ध उपन्यासकार शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने देवदास नामक उपन्यास की रचना की। ये उपन्यास भारतीय साहित्य में अद्वितीय है। इस उपन्यास के आधार पर कई फिल्में बन चुकी हैं। यह एक अद्भुत प्रेम कहानी है जिसमें देवदास पारो के प्रति आसक्त है। जिस तरह देवदास और पारो में परम पावन प्रेम का अभ्युदय हुआ था, उसी तरह dusra devdas में संभव का dusra devdas कहा गया है। तो जिस तरीके से शरदचंद्र चट्टोपाध्याय की कहानी में देवदास था और वो पारो से मिलने के लिए आसक्त रहता था, वो पवित्र प्रेम था, उसी तरीके से संभव का प्रेम भी था, इसीलिए इसको dusra devdas कहा गया है। लेखिका ममता कालिया ने हरिद्वार की पृष्ठभूमि में एक ऐसी प्रेम कहानी की आवृत्ति करी, आकृति दी है। एक अज्ञात यौवना के प्रति नायक संभव का आकर्षण ऐसा था कि उसे घाट की सीढ़ियों, गलियों तक की खाक छानी। संभव को उस अज्ञात यौवना की अनुपस्थिति में भी उसके साथ होने का अनुभव होता है। लेखिका ने नायिका का नाम पारो तथा नायक का नाम संभव देवदास रखा है। प्रेम की व्यापकता तथा संवेदना के विस्तार के स्तर पर ममता कालिया की कहानी देवदास से कम घनीभूत नहीं है। अतः dusra devdas शीर्षक सार्थक तथा उचित प्रतीत होता है। तो देखिए, हमने बता दिया ना कि जिस तरीके से देवदास जो शरदचंद्र उपाध्याय की कहानी थी वो किस तरीके से दिखाई गई, प्रेम में जो है बेचैन लोगों की कहानी थी, उसी तरीके से यहाँ पे भी संभव देवदास की तरह ही बेचैन था पारो को पाने के लिए। अब आते हैं प्रश्न संख्या सात में। सात क्या है देखिए, dusra devdas कहानी की मूल संवेदना पर प्रकाश डालिए। ये प्रश्न हमसे पूछा गया है सन 2015 में। अब इसमें मूल संवेदना यानी कि मूल भाव क्या है जो हमें इस कहानी में प्रकट किया गया है। dusra devdas कहानी में लेखिका ममता कालिया ने हर की पौड़ी हरिद्वार की पृष्ठभूमि में युवा मन की भावुकता, संवेदना तथा वैचारिक चेतना को अभिव्यक्त किया है। इस कहानी में अचानक हुई मुलाकात के बाद युवा हृदय में कल्पना तथा रोमानियत के जो भाव उठते हैं उसे बखूबी ढंग से प्रस्तुत किया गया है। लेखिका ने घटनाओं का संयोजन रोचकपूर्ण तरीके से किया है, जिसमें प्रथम आकर्षण और परिस्थितियों के कारण संभव और पारो के प्रेम को आधार और मजबूती मिली है। तो मूल संवेदना यहाँ प्यार है, जिसको जो कैसे पनपा और किस तरीके से बेचैनी हुई दोनों में और किस तरीके से मुलाकात हुई, ये चीज़ दिखाई गई। तो मूल संवेदना का भाव है कि हम अगर कोई चीज़ बहुत ही दिल से मनोकामित करते हैं, सिर्फ प्यार ही नहीं कोई भी चीज़ हो, तो वो बहुत ही असर डालती है। लेखिका ने सिद्ध किया है कि प्रेम के लिए किसी निश्चित व्यक्ति, समय, स्थान का होना आवश्यक नहीं है। वह कभी भी, कहीं भी, किसी भी समय और स्थिति में हो सकता है। कहानी के द्वारिका ले, द्वारा लेखिका ने प्रेम की बम्बैया फिल्मों की लीक से अलग हटाकर प्रेम के सच्चे स्वरूप को रेखांकित किया। तो मैंने यहाँ पर बताया ना, प्रेम का जो भाव है वो किस तरीके से यहाँ पर तीनों रूप में दिखाया गया कि किस तरीके से आकर्षण शुरू होता है, बेचैनी बढ़ती है और कब जाकर वो लोग का मिलन होता है। ये बहुत ही खूबसूरत ढंग में दिखाया है, वो भी एक आध्यात्मिक स्वरूप में। ये नहीं कि वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा जो बम्बैया फिल्मों में दिखाया जाता है उस तरीके से नहीं दिखाया है उन्होंने।
अब आते हैं प्रश्न संख्या आठ। क्या है प्रश्न? गंगा पुत्र के लिए गंगा मैया की ही जीविका और जीवन है, आश्रय समझाइए। इसका क्या आश्रय है? ये प्रश्न हमसे 2018 में पूछा गया है। तो यहाँ पर गंगा पुत्र यानी कि वो गोता, स्थानीय गोताखोर जो मनौतियों के दियों से पैसे इकट्ठा करते हैं, तो उन्हीं के लिए गंगा मैया जो है जीविका का साधन है। भक्तों द्वारा मनौतियों के दीपक गंगा की धारा में प्रवाहित किए जाते हैं। इन दियों से में फूलों तथा पैसों को रखकर बहाया जाता है। स्थानीय तैराक जिसे लेखिका ने गंगा पुत्र कहा है, दोनों से पैसे निकालकर अपनी जीविका चलाते हैं। अब क्या होता है, हम लोग जो है वहाँ, अगर आप लोग कभी हरिद्वार गए हों, नहीं गए तो फ्यूचर में जाएंगे, तो उसमें क्या होता है, इतने बड़े बड़े दिए लिए जाते हैं, उसमें फूल होते हैं, दिया रखा जाता है और पैसे डाले जाते हैं और उन्हें जो है गंगा की धारा में प्रवाहित कर दिया जाता है। हम कुछ मन्नत मांगते हुए उसे प्रवाहित कर देते हैं। अब ये क्या है भाई, थोड़ी दूर तो जाते हैं, या तो वो वो एक जगह जाके रुक जाएंगे किनारे कहीं पे, या वो इतनी तेज धारा होती है कि वो डूब जाते हैं। अब डूबने के बाद जब अंदर चले जाते हैं तो जो स्थानीय तैराक होते हैं वो तुरंत ही वहां पर डुबकी लगाते हैं और उनमें जो पैसे रखे होते हैं उनको वो निकाल लाते हैं और निकाल के धीरे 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 इकट्ठा करते हैं और उसी को वो अपनी पत्नियों को या माओं को, बहनों को देते हैं, जिसे वो कुशाघाट में बंधे पैसों में एकत्र करते हैं और इसी से उनके घर का जो है खाना पीना रहना सभी कुछ पूरा होता है। दोनों में पैसे निकालते समय कभी-कभी उन गंगा पुत्रों के लंगोट में आग भी लग जाती है, किंतु वह निर्भीक उसी कार्य में लगे रहते हैं क्योंकि इन्हीं पैसों से उनका परिवार पलता है। तो अब क्या है भाई, खतरे का काम तो है, इतनी तेज धारा में डुबकी लगाना, उन दियों से कभी-कभी उनके कपड़ों में आग भी लग जाती है, लोग उनका मजाक भी उड़ाते हैं, लेकिन वो कभी इस बात पर ध्यान नहीं देते क्योंकि ये उनके लिए जो है पैसा जो है वो खाना है, उनका कपड़ा है, छत है, सभी कुछ उनको इन्हीं पैसों से मिलना है। लेखिका ने गंगापुत्र के लिए गंगा मैया को ही जीविका तथा जीवन का सहारा माना है। वे दोनों में डाली गई रोज रेजगारी इकट्ठा करते हैं तथा उनकी पत्नियां कुशाघाट पर खुले पैसों से बंधे रुपए बनाती हैं। यही उनकी आजीविका का माध्यम है। इस प्रकार गंगापुत्रों का जीवन बड़ा ही कष्टपूर्ण और जोखिम से भरा होता है। तो इस तरीके से गंगापुत्रों का जीवन होता है और गंगा मैया उनकी जीविका का साधन होती है। तो इस प्रश्न के साथ जो है हमारा ये वाला चैप्टर यहाँ खत्म हो गया। तो पिछले दस सालों में जिस तरीके से इससे प्रश्न आए हैं हमने वो सभी आपको करा दिए। तो I hope आपको समझ में आ चुका हो कि कैसे कैसे प्रश्न आ रहे हैं। तो अभी और भी चैप्टर बाकी हैं, उनके भी प्रश्न हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे और साथ साथ उनको हम देखेंगे भी कि कैसे इन्हें हमें हल करना है। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching, bye bye.